हेलो फ्रेंट्स, वल्कम टो माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ दिव्याशर्म ग्यारा दिन, यह सिर्फ एक पत्ता चबा कर खालो, वात, पित, कफ, दोश दूर हो जाएंगे सो साल तक शूगर रोग, कॉलेस्टरॉल, पेट की रोग, मुटापा, अस्तमा और दिल की बिमारियां आपके आसपास भी नहीं आएंगी दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी पौधे और उनकी पत्तों के बारे में बताने वाले हैं दोस्तो यदि आप इस एक पत्ते को हर रोज सुबह खाली पिट चबा कर खाते हैं और उपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी लेते हैं तो दोस्तो आपके शरीर को जो चमतकारी फाइदे होंगे उन्हें देखकर आप दंग रह जाएंगे क्योंकि इस एक पत्ते को हर रोज सुबह खाली पिट चबा कर खाने से आपके वात, पित और कफ दोश दूर हो जाएंगे और दोस्तो हमारे शरीर में जितनी भी मैकसिमम बिमारियां आती हैं उन सब का कारण कहीं न कहीं वात का बिगड़ना, कफ का बिगड़ना और पित का बिगड़ना होता है यानि इन तीनों दोशों के कारण ही हमारे शरीर को कोई न कोई बिमारी जनम लेती है हर बिमारी का कारण यही तीनों दोश होते हैं पहला तो छोटी-छोटी बिमारियों का जनम होता है उसके बाद वही बिमारियां पड़े रूप में हमारे सामने आती हैं जिसे diabetes, दिल की बिमारी, blood pressure की बिमारी, पेट की बिमारी, मोटापा, इस तरह से दोस्तों एक पत्य को खाने से हमारे शिरीर की immunity power, रोगों से लड़ने की शक्ती बहुत बढ़ जाती है, दोस्तों ये बात तो आप जानते ही हैं, यदि आपके शिरीर में रोगों से लड़ने ये आपको आपके आस-पास बहुत असानी से मिल जायगा, दोस्तों गिलोए एक बेल होती है, गिलोए को अमृता के नाम से भी जाना जाता है, ये हमारे शिरीर के लिए एक अमृत के समान अशदि है, आईरवेद के अंसार, गिलोए की बेल जिस पेर पर चड़ जाती है उ आते साथ नीम के गुण भी इसके अंदर आ जाते हैं। गिलोई के अंदर कोपर, आइरन, फासफोरस, जिंक, केल्शियम, मिगनेशियम, परचूर मत्रा में पाय जाता है। दोस्तो आयरोवेट के इंसार गिलोई की पत्ती, जड़ और तना, तीनों ही भाग हमारी सेहत के लि गुण भी पाय जाते हैं। इनी गुणों की वज़े से ये बुखार ही नहीं, पीलिया, गठिया, डाइबिटीज, कब्ज, एसिडिटी, एपच, मुतरसबंदी रोगों और दिल की बिमारियों के लिए बेहत कारगार उशदी है। बहुत कम उशदियां ऐसी होती हैं, जो वात, पित और कफ तीनों को कंट्रोल करती हैं। दोस्तों गिलोई उनमें से एक है, जो आपकी वात, पित और कफ तीनों ही दोशों को दूर करती है। ये हानिकर टॉक्सन से जुड़े हुए रोगों को भी दूर करती है। दोस्तों चलिए जानती हैं गिलोई के चमतकारी फाइदों के बारे में कितनी मात्रा में सेवन किया जाता है एक स्टेडी से ये चीज़ सामनी आई है कि गिलोई हाइपोग्लाइसमिक इंडेक्स की तरे काम करती है और टाइप टो डाइबिटीज को कंचोर में रखने के लिए बहुती महतफुर्म भूमी का निभाती है गिलोई के एक पत्ते को चबा कर खाने से ब्रश उगर के स्टर को कम करने में काफी मदद मितली है इंसुलीन का स्टर बोडी में बढ़ने लगता है इसलिए डाइबिटीज रोगियों को रोजाना गिलोई के पत्ते का सेवन जरूर करना चाहिए तो दोस्तों आपने क्या करना है आप चाहिए तो इसका एक पता लीजी और सुवे खाली पेटी से चबा कर उपर से गुनगुना पानी पी लीजी नहीं तो आपने जो इसकी बेल होती है उसका चार से पांच इंच का टुकडा लेना है उसे किसे भी चीज से कूट लीजी एक राश कर लीजी हलका हलका और एक गिलास पानी में उबाल कर ये पानी जो चाए ये काड़ा जो भी आप कुछ का हैं इसे बना कर आप पी लीजी हलका सा गुनगुना जरूर कर लीजी जब पानी उबल जाएगा तो बहुत तीज गरम दोस्तो इसके इलावा जितने भी arthritis की patient है जिनके भी जोडों में दर्द होता है गटिया वाई की समस्या हो चुकी है उनको तो रोजाना गिलोए का सेवन जरूर करना है उनको गिलोए की बेल जो होती है उसका 4-5 इंच का टुकडा जैसे की मैंने आपको बताया crush करके गिलास पानी में उबा लिए चान लीजिए और इसको हलका सा ठंडा करके इसकी अंदर 4 चमच एलोवेरा जूस मिक्स करकी अगर कोई इंसान लेता है तो उसका RA factor नॉर्मल आ जाता है इसके इलावा यूरिक ऐसेड अगर बढ़ा हुआ है तो वो भी नॉर्मल हो लेकिन आपने इसका सेवन लगातार एक महीना जरूर करना है दोस्तो देंगू उसे बचे रहने के लिए गिलोवे एक अमृत की तरह काम करती है देंगू हो जाता है तो बहुत तेज बुखार आता है तो गिलोवे के अंदर एंटी बैक्टीरियल गुन होते हैं जो बुख पाचन से होने वाली जितनी भी समश्या हैं जैसे कि गैस, एपच, एसीदिची इन सभी समश्याउं को ये गिलोवे दूर कर देती है गिलोवे का काड़ा पेट की सभी समश्याउं को दूर करता है कब जो एपच से चुचकारा दिलाता है दोस्तो आपको इसका सेवन लगा तार 15 दिन जरूर करना है इसके इलावा इसका काड़ा बना कर पीने से या फिर इसका रोजाना एक पता चबा कर खाने से पाचंत अंतर दरुस्त होता है और शरीर की बत्तर हजार नाडियां शुद्ध हो जाती है, साफ हो जाती है दोस्तो, गिलोई में एंटी एलर्जिक गुन भे पाए जाते है अगर किसे इंसान को खांसी बहुत जल्दी होती है बार-बार खांसी होती है तो उनको रोजाना गिलोई की जो बेल होती है उसका काड़ा बना कर 4-5 एंच का टुकड़ा ही लेना है तो उस तरीके से अगर आप रोजाना उसका काड़ा बना कर पानी बना कर पीते हैं तो खांसी जो होती है इसकी इलावा जो अलर्जी है किसी भी चीज़ की वो दूर हो जाएगी ये हमारी इमिनिटी को बढ़ा कर बहुत सारी बिमारी उसे हमें बचा कर रखता है गिलोई का जूस या फिर इसके पत्तों को चबा कर खाने से सर्दी जुखाम जैसी समस्याइं भी नहीं होती दोस्तो पीलिया जो होता है जॉन्डिस उसमें गिलोई का सेवन करना बहुत अच्छा है इसके इलावा गिलोई के सेवन से पीलिया का बुखार हो या पीलिया की कारण आपको और समस्यां आ रही हो तो उसमें भी ये चमत कारी फल देता है दोस्तों ये शरील में खून की कमी को दूर करता है अगर कोई अनीमिया का पेशिंट है या फिर महिलाओं में ज़्यादा तर खून की कमी रहती है तो उनको रोजाना, गिलोई का जूस का सेवन रोजाना करना जाहिए या फिर इसका एक पता चबा कर खाना जाहिए ये खून को साफ भी करता है, कभी-कभी खून साफ ना होने की कारण, युवाओं में या फिर वैसे भी लोगों में, फेस पर पिंपल होने लगते हैं, डार्क सरकल होने लगते हैं, जो रियां आने लगती हैं, एसिंग एफेक्ट्स ज़्यादा दिखने लगते हैं, तो उनक की ब्लॉकेस को पैदा कर दीती है और हाट अटेक का कारण बनती है यानि बुरा कॉलेस्ट्रोल बढ़ने पर जान तक का खत्रा आ जाता है तो अगर आप रोजाना गिलोए की बेल का चार से पांच इंच के टुकडे को एगिलास पानी में उबाल कर उसे हलका सा गुन-गुन करके सुबह खाली पेट पीते हैं तो ये हाच में ब्लॉकेस नहीं आने देगी इतना ही नहीं ये पूरी बॉडी की नसों में कहीं ब्लॉकेस नहीं आने देगी इसलिए इसका सेवन आपको जरूर करना है ये गिलोए एक एंटी अर्थ्राइटिस गुन की तरह काम करती है इनी गुनों के कारण गठिया रोगियों को रोजाना इसका सेवन करना है। खास तोर पर वो लोग जिनके जोडों में लगातार दर रहता है। जोडों के अंदर ग्रीस खतम हो चुकी है। गिलोए के अंदर एंटी इंफ्लमेंटरी कुन पाए जाते हैं। जोकी शरीर में होने वाली सूजन को दूर करते हैं। खिलोए के नियमित सेवन से लीवर सबंदी बिमारियों से आप बचे रहेंगे। दोस्तो लीवर हमारे शरीर के लिए एक इंजन की तरह काम करता है। जब हमारे शरीर का इंजन सही तरह से काम करेगा, तब हमारे शरीर भी सही तरीके से काम कर पाएगा। दोस्तो यदि आपको वात, पित और कफ से सबंदित कोई समस्या नहीं है, तो इन सभी समस्यां उसे दूर हैं, तो आप हमेशा निरोग रहेंगे, आपने क्या करना है, रोजाना सिर्फ इसका एक पता धोना है, साफ करके इसे चबा कर खालेना है, सुबह मौर्निंग में खाल पेट, इसके आदे गंटे के बाद आप किसी भी चीज़ का सेवन कर सकते हैं, हाँ इसे चबाने के बाद उपर से आपनी गुन्गुला पानी बैट कर ज़रूर बीना है, दोस्तो यदि आपने ऐसा किया, तो आपको बहुत चमतकारी रिजल्ट मिलेंगे, आपके शरीर के बहुत सारी बिमारियां दूर हो जाएगी, इम्मिनिटी पावर बहुत बूस्ट हो जाएगी, मोटापा दूर हो जाएगा, शरीर का मेटाबोलिजम बूस्ट हो जाएगा, आप पेट के रोगों से बचे रहेंगे, किसी किसम की भी कोई बिमारी वाद, पित और कफ के तो दोस्तों ये जानकारी ये इंफॉर्मेशन यहीं तक थी, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजीगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजीगा, और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो जरूर पुछे, आ आपकी हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा, जिलते हैं दोस्तों, नेच्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, स्टे हल्दी, आल्वेस बैपी, थैंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो, ओके बाई